आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में एक ऐसे बिजनेस के बारे में बताने वाला हूँ जिसे अगर आप इस बिजनेस को स्टार्ड करते हो तो आप प्रति दिन के हिसाब से जो है लग भग लग भग दस हजार से लेकर के ग्यारा हजार रुपए आप प्रति दिन कमाओगे दोस्तो एक ऐसा बिजनेस है जो बहुत ही कम लोग इस बिजनेस को कर रहे हैं और इसकी डिमांड जो है मार्केट में बहुत ज्यादा है दोस्तो यह जो बिजनेस है मैं आपको बता दूँ कौन सा यानि कि जो एलुमिनियम का वायर होता है आप लोगों ने देखा होगा कि जो बैंक में जाली टाइप का लगा होता है और आप लोगों ने देखा होगा कि हाईवे पर लगा होता है जाली चारदेवारी टाइप का जो होता है जाली लगा होता है कि इस पार से उस पार आद तो ये चैन लिंक फेंस का बिजनेस जो है बहुत ही चलने वाला बिजनेस है और इसका जो रा मटरियल दोस्तों है वो आपको 38 रुपए पर केजी में मिल जाता है रा मटरियल के अलावा आपका जो ट्रांस्पोर्ट का खर्चा है वो दो रुपए प्रत किलो के हिसाब से इस से दोस्तों वो तिरपन रुपए से ले करके 55 रुपए प्रत किलोगराम है यानि आप अगर इस बिजनेस को करते हो तो 10 से 12 रुपए प्रत किलोगराम आप प्राफिट कमा सकते हो और एक घंटे में हम अगर इस इसमें प्रोड़क्शन की बात करें तो लगभग 130 से ल आप लगभग 10 से 11 रुपए आप एक दिन में कमा सकते हो और अगर आप इसी तरह लगातार काम करते रहें 30 दिन तक तो 30 दिन में आप लगभग 3 लाख से ले करके 37 लाख रुपए आप जो है कमा सकते हो अब हम अगर इसमें लाइसेंस की बात करें तो इसमें एक छोड़ा सा लाइसेंस आपको लेना होता है जीला उद्योग केंडर से आपको जो है रिश्टेशन कराना होता है और आपको एक जीएस्टी रिश्टेशन कराना होगा उसके बाद में इस बिजनेस को आप आगे बढ़ा सकते हो दोस्तों मान लीजिए आप फुली आर्टोमेटिक मसी लेना चाहते हो और आपके पास पैसे नहीं है तो आप अपने नियरेस्ट बैंक में जा करके वहां से आप लोन के लिए एपलाई कर सकते हो जब और आपका लोन एप्रूब्ट हो जाए उसके बाद में आप जिला उद्द्यों केंडर में जाए जो वहां पर सिये होते हैं है तो उसमें जो है आपको लगभग जो है 25 से 35 परसें जो है आपको सबसीडी भी मिल जाएगा और जो मसीन 11 से 12 लाग रुपे के आती है ये आपको 8 से 8.5 लाग रुपे में पड़ जाएगी तो काफी जो चलने वाला बिजनेस हो दूफतों और इस बिजनेस को आप स्टा करके और अच्छा खसा मुनाफ़ा जो है आप जनेरेट कर सकते हो आप हर महीने 3 से 37 लाख रुपे और दिन का आप 10 से 11 रुपे कमा सकते हो तो दोस्तों अगर आप कोई वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ सेर कीजिए और ह